तिक्टोक बैन होने के बाद इस धर्दी का सबसे खोश आदमी कौन है? हारे सरकार ने उनसर चीनियाग को बैन कर दिया है जिसमें टिक्टोक भी शामिल है लेकिन टिक्टोक बैन होने के बाद सोशल मीडिया पर एक नाम खूब ट्रेंट होने लगा ये नाम था यूट्यूबर क्यारी मिनाटी का और पज्येनागर का जिसके बाद लोगों ने खूब जंक और बधाया दी है क्यारी मिनाटी को लेकिन क्यारे मिनाटी और TikTok बाइं होने का क्या relation है आखिर क्यूं क्यारे मिनाटी को भर-भर के बधाया मिल रहे हैं सोचल मीडिया पर क्या है पूरा मामला आए जानते हैं क्यारे मिनाटी एक YouTuber है जो roast वीडियो बनाते हैं टिक टॉक से उनकी बहुत ही पुरानी दुश्मनी है अकसर देखा जाता है कि क्यारे मिनाटी टिक टॉक स्टार को roast करते हैं जिसके बाद सोचल मीडिया दो भागों में बढ़ गया पहला YouTuber दूसरा टिक टॉक हाला कि मामला सुल्खों में तब आया है जब टिक टॉक स्टार फैजल सिद्गी ने YouTuber केरी को roast करने का चैलेंज दिया जिसके बाद केरी दा एंड नामसिक वीडियो बनाया गया जिस पे तावट तोड व्यूज आये शोशल मीडिया और यूटुब पे इस वीडियो ने काफी बवाल मचाया लेकिन केरी मनाटी के इस वीडियो से कुछ लोगों को और LGBT समधायों को काफी आपती हुई काफी रिपोर्ट करने के बाद इस वीडियो को यूटुब से हटा दिया गया इस वीडियो में 70 से 80 मिलियन व्यूज आ चुके थे लेकिन यूटुब ने इस वीडियो को डिलेट कर दिया जिसके बाद सोशल मीडिया पे भुचाल आ गया और बवाल मच गया लेकिन अब भ इसके साथ गईम ओवर के नाम से वीडियो बिनाई है जो टिक टॉक बैंड को लेकर है साथ ही मशूर यूटूबर आशी चंच्रानी लिखते हैं ये 2020 में साला एक ही आदमी खुश है वो है केरी मेनाटी इसके बाद सोचल मीडिया पर काफी सारे मीम शेयर किये गए टिक टॉक बैंड को लेकर और केरी मेनाटी की खुशी को लेकर शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए मैं तोशी मंदोला अगले वीडियो में मुलाकात करूंगी अगर ये वीडियो फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें यूटूब पर देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करें शुक्रिया